मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो यहाँ पे निफ्टी ट्रेड कर रहा है अराउंड अठारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर पे और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है फोर्टी टू थ्री सिक्सटी फोर पे। अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें मार्केट किस साइड मूवमेंट कर सकता है। तो कल एक ब्रेकआउट देखने को मिला था और एग्जैक्टली ब्रेकआउट के पास से दोबारा से यहाँ पे ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो चांसेस वेरी हाई कि ये फॉलोअप बाइंग में आ सकती है आज के ट्रेडिंग सेशन में, क्योंकि कल एक अच्छा खासा ब्रेकआउट था और जाहिर सी बात है ब्रेकआउट के बाद चांसेस होते हैं कि मार्केट मोमेंटम दिखा सकता है। तो थोड़ा सा आपको क्या है बाइंग साइड पे फोकस रखना चाहिए। अब आपके लिए स्टॉप लॉस क्या होगा, वो स्टॉप लॉस मान लीजिए आपका स्टॉप लॉस है वो है अठारह हज़ार दो सौ अस्सी का। जब तक अठारह हज़ार दो सौ अस्सी के नीचे नहीं जाता तब तक आपको थोड़ा सा बाइंग साइड पे ही फोकस करना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन चेन डाटा को अगर हम यहाँ पे समझें तो ऑप्शन चेन डाटा में हमें क्या देखने को मिल रहा है, अगर आप थोड़ा सा फोकस करोगे तो अठारह चार सौ की कॉल पे आप देख सकते हो सिक्सटी सेवन लाख का ओपन, सॉरी कॉल पे आपको एटी एट लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है और पुट पे आपको फिफ्टी सेवन लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि थोड़ा सा जो पुट राइटर्स हैं उनका कॉन्फिडेंस स्टिल यहाँ पे बना हुआ है और अगर अठारह चार सौ के ऊपर सस्टेन करने लगा मार्केट तो फिर आपको यहाँ पे पुट राइटिंग काफ़ी तेज़ी से बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है। ये पॉइंट आपको क्लियरली यहाँ पे ध्यान में रखना है। थोड़ा सा फोकस आप, जैसे कि मैंने आपको बताया था कल आईटी स्टॉक्स दो बताए थे उन पे फोकस रख सकते हो, प्लस आप H D F C twins पे भी फोकस रख सकते हो, क्योंकि मार्केट को ऊपर जाना होगा तो इन दोनों का परफॉर्मेंस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही हैवी वेट है जो मार्केट को ऊपर ले जा सकते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया। अठारह पाँच सौ की पुट पे भी करीब करीब सत्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट ऐड होता हुआ दिखाई दिया है। कॉल पे कितना है, एटी वन लाख का ओपन इंटरेस्ट। अठारह चार सौ के ऊपर अगर निफ्टी सस्टेन करना स्टार्ट करता है देन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अठारह चार सौ पचास और अठारह चार सौ अस्सी तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो यहाँ पे आप चार्ट पे देखोगे तो अराउंड आपको जो निफ्टी ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है वो करीब करीब आपका यहाँ पे अठारह हज़ार तीन सौ सत्तर तिहत्तर के आसपास ट्रेड कर रहा है। अब आप देखो यहाँ पे एक ये पहला मोमेंटम बना है। अब जाहिर सी बात है अगर ये इस मोमेंटम के ऊपर निकल जाता है, यानी ये जो अभी मोमेंट आया था, तो एक चांसेस बन सकते हैं कि ये अपने डे हाई की तरफ बढ़ सकता है, इवन कल के हाई तक के लिए भी बढ़ सकता है। तो थोड़ा सा फोकस रखो, अठारह हज़ार तीन सौ नब्बे के ऊपर निकलता है तो फिर आपको चांसेस बन सकते हैं कि ये ऊपर की तरफ मूवमेंट कर जाए। और अगर आपको थोड़ा सा और यहाँ पे श्योरिटी चाहिए तो आप अठारह चार सौ मार्क कर सकते हो। टारगेट छोटे-छोटे ही होंगे, यहाँ पे कोई बड़े टारगेट नहीं होंगे। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए कि एग्रेसिवली आप कोई बड़ा टारगेट अचीव कर सको वो नहीं होगा। अठारह हज़ार चार सौ छब्बीस तक जा सकता है, उसके बाद चार सौ पचास तक जा सकता है। ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो देखो बैंक निफ्टी अपना कल का हाई निकालने की कोशिश कर रहा है, नीचे से बाइंग आई है अच्छी खासी।
तो अगर ये कल के हाई के ऊपर सस्टेन करता है तो चांसेस वेरी हाई कि ये फोर्टी टू फाइव हंड्रेड तक जा सकता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको क्लियरली समझ में आ गया। तो अराउंड आप देख सकते हो सौ से करीब डेढ़ सौ पॉइंट का टारगेट ऊपर की तरफ मिल सकता है। इसमें भी एक कल ब्रेकआउट आया था, तो जाहिर सी बात है इसका भी स्टॉप लॉस अराउंड आपका आता है फोर्टी टू टू फिफ्टी एट के करीब का। ठीक है, ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। तो करंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में आप देखोगे तो डाउ फ्यूचर 58 पॉइंट नेगेटिव है, नैस्डैक फ्यूचर करीब 28 पॉइंट नेगेटिव है। ऐसी कोई ज़्यादा नेगेटिविटी वाली जगह दिख नहीं रही है हमें, तो थोड़ा सा आप पॉजिटिव कामकाज कर सकते हो आज के ट्रेडिंग सेशन में, या फिर स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के कामकाज करिएगा। स्टॉप लॉस मैंने बता दिया, जिसको तो एग्रेसिव लगाना है वो अठारह हज़ार तीन सौ पचास का लगा सकता है, इसके नीचे जाए छोड़ दीजिएगा। और जो थोड़ा सा कैजुअली लगाना चाहता है या अपनी पोजीशन को होल्ड करना चाहता है तो वो अठारह हज़ार तीन सौ या दो सौ अस्सी का लगा के कामकाज कर सकता है। ठीक है, ये पॉइंट समझ में आ गया। तो यहाँ पे ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ गए होंगे। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।